हे गाइस, आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं Call recording को कैसे शेयर करें, कैसे सेंड करें, कैसे किसी के पास भेजें। इस वीडियो में आपको मैं यही चीज़ सिखाने वाला हूँ। वीडियो को भी इंटरेस्टिंग होने वाली है, प्लीज़ यार वीडियो को पूरा वॉच करना और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। तो बहुत सारे बंदे ऐसे होते हैं उन्हें Call recording ही देखने को नहीं मिलती है, कौन से वाले फोल्डर में होती है। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं। तो आपको सबसे पहले आपके फाइल मैनेजर में जाना है। एक फोल्डर होता है फाइल मैनेजर, तो कुछ इस प्रकार का दिखता है। सिंपली एक बार इस पर टिक करना है। आप जैसे ही टिक करोगे ये ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलता है म्यूजिक, म्यूजिक के नाम से भी हो सकता है या ऑडियो के नाम से भी हो सकता है। सिंपली एक बार इस पर आपको टिक करना है। यहाँ पर मैं टिक कर देता हूँ। अब जैसे ही टिक करोगे कोई भी Call recording होगी आपको यहाँ फर्स्ट में ही देखने को मिल जाएगी, ठीक है ना। यहाँ पर जो है Call recording सेव हो जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक नंबर से ये सेव हो रखी है, एक नंबर से ये हो रखी है। तो यहाँ से भी हम शेयर कर सकते हैं। यहाँ से एग्जाम्पल अभी आपको मैं दिखाता हूँ। सिंपली एक बार आपको यहाँ पर टिक करना है। ओके, तो यहाँ पर प्ले हो चुकी है 1 मिनट। तो यहाँ पर ऐसे लॉन्ग प्रेस करोगे यानी कि दबा के रखना थोड़ी देर, और यहाँ पर नीचे आपको एक सेंड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सेंड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब जैसे क्लिक करोगे आपको यहाँ पर व्हाट्सअप देखने को मिल जाता है और यहाँ पर सारा कुछ देखने को यानी कि फेसबुक वगैरह भी देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर मैं अपने व्हाट्सअप पर शेयर कर देता हूँ। व्हाट्सअप को ओपन करूँगा।
जैसे ही आप व्हाट्सएप पर क्लिक करते हो व्हाट्सएप आपके सामने ओपन हो जाता है। अब बारी आती है जिस बंदे पर आपको अपने जो Call recording को सेंड करना है, सिंपली एक बार आपको यहाँ पर टिक करना है उस बंदे पर। अब जैसे ही टिक करोगे यहाँ पर शेयर वाले ऑप्शन पर टिक कर देना है। यहाँ से जो Call recording है शेयर हो जाएगी। ओके, एंड यहाँ से भी नहीं कर पा रहे हो तो आपको यहाँ से बिल्कुल बैक होना है। एंड वो बैक होने के बाद आपको यहाँ पर व्हाट्सअप को ओपन करना है। अब जैसे ही व्हाट्सअप को ओपन कर लेते हो उसके बाद आपको जिस बंदे पर शेयर करनी है सिंपली एक बार उस पर टिक करना है। और यहाँ पर जहाँ से फोटो वगैरह हम निकालते हैं ऐसे यहाँ पर एक ऑडियो का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सिंपली ऑडियो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पर भी आपको Call recording देखने को मिल जाती है। सिंपली एक बार यहाँ पर ऐसे ही फिर दोबारा से आपको टिक करना है और यहाँ पर आपको शेयर वाले ऑप्शन पर टिक कर देना है और सेंड पे फिर से कर देना है। यहाँ पर कुछ इस प्रकार से ये Call recording सेंड हो जाएगी। सो गाइस, इसी प्रकार से आप यहाँ पर Call recording को किसी के भी पास शेयर कर सकते हो। सो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो का भी पसंद आएगी। पसंद आई वीडियो को लाइक करना है, comment करना। चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना।